हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Rojgar with Ankur Sharma में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है ये बहुत ही बढ़िया न्यूज़ के लिए है। वो न्यूज़ है, अभी ऑलरेडी सभी बहुत सारे लोगों को पता है इसके बारे में कि उत्तर प्रदेश में अट्ठावन हज़ार महिलाओं को गाँव के अंदर जो शौचालय निर्माण किया गया है, सामूहिक शौचालय, उस शौचालय के अंदर जॉब दी जा रही है। उस जॉब के बारे में आपको आज मैं बताने वाला हूँ, क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें, बहुत सारी कंफ्यूजिंग चीज़ें अभी भी चल रही हैं कि कितनी हमारी सैलरी होगी। कोई बता रहा है नौ हज़ार सैलरी है, कोई बता रहा है छः हज़ार सैलरी है, ठीक है। उसके बाद आपको अभी समूह के अकाउंट में सैलरी आएगी या पर्सनल अकाउंट में सैलरी आएगी, ठीक है। और भी बहुत सारे डाउट हैं जो कि मैं इस वीडियो में क्लियर करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आपको सारी नोटिफिकेशंस टाइम पे मिलती रहें, क्योंकि इसके बारे में जो भी update होगी आपको हम तुरंत प्रोवाइड कराएँगे। दोस्तों, आपको मैं बता देता हूँ सबसे पहले कि ये जो जॉब है ये स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत आती है, क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि मोदी जी का अभियान है स्वच्छ भारत मिशन। स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत ओपन डेफिकेशन फ्री बनाना है हर एक गाँव को, ठीक है। ओपन डेफिकेशन फ्री मतलब कि कोई भी इंसान अपने घर के बाहर शौचालय का प्रयोग ना करे या फिर बोल सकते हैं कि शौच के लिए ना जाए, ठीक है। अब दोस्तों, इसके अंतर्गत जो कार्य किया गया है उसमें अट्ठावन हज़ार ग्राम पंचायत हैं यूपी के अंदर। यूपी में हर एक ग्राम पंचायत के अंदर एक सामूहिक शौचालय बनाया गया है, ठीक है। सामुदायिक बोल सकते हैं, ठीक है, सार्वजनिक बोल सकते हैं। सार्वजनिक शौचालय एक बनाया गया है। उस सार्वजनिक शौचालय के अंतर्गत एक महिला को रोजगार दिया जा रहा है। वो महिला आपकी जो भी होगी वो स्वयं सहायता समूह से जुड़ी हुई होगी, वो एक गरीब परिवार से होगी, और उसमें जो कैटेगराइजेशन है वो हमेशा S C S T category को ही प्रेफरेंस दिया जाएगा, ठीक है। उसमें भी गरीब महिलाओं को प्रेफरेंस दिया जाएगा। दोस्तों, इसमें जो जॉब है वो मैं आपको बता देता हूँ। उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से प्राथमिकता के आधार पर स्वच्छता को लेकर प्रदेश भर में कार्यवाही की जा रही है। इसी के आधार पर प्रदेश की अट्ठावन हज़ार ग्राम पंचायतों में शौचालय कम्युनिटी टॉयलेट्स बनवाए जा रहे हैं। स्वच्छ भारत मिशन के में एक सामुदायिक शौचालय के निर्माण पर तीन लाख रुपए दिए जा रहे हैं। आप सभी लोगों को लग रहा होगा कि जो हमारे गाँव के प्रधान हैं वो बहुत ही मतलब अच्छा कार्य कर रहे हैं। अच्छा कार्य उनको करना ही चाहिए। अगर तीन लाख रुपए में आपको एक सामुदायिक शौचालय बनवाना है और वो भी अगर नहीं बन पा रहा है तीन लाख रुपए में, तो फिर तो धिक्कार है ना ऐसे प्रधान से। तो इसीलिए आप लोग दोस्तों देखना ज़रूर, आपके ग्राम पंचायत के अंदर, यूपी के अंदर हर एक गांव में एक शौचालय बनाया जाएगा। उसकी लागत जो होगी वो तीन लाख रुपए होगी, मतलब कि छोटा मोटा शौचालय नहीं बनेगा वो, वो बड़ा शौचालय बनेगा, ठीक है। कई जिलों में इससे अधिक लागत के बेहतर मानक के बड़े सामुदायिक शौचालयों का निर्माण भी किया जा रहा है। जहाँ पे रिक्वायरमेंट है वहाँ पे और भी बड़ा शौचालय वहाँ पे निर्माण किया जा रहा है विद लार्ज अमाउंट, ठीक है।
ग्राम पंचायतों में मिलेगा रोजगार। अब ये रोज़गार तो मैंने आपको बता ही दिया है कि रोज़गार कैसे मिलेगा। आपको जो भी स्वयं सहायता समूह की एक महिला होगी जो कि सबसे गरीब या पात्र मानी जाएगी, बाकी सबके फीडबैक के आधार पर उनको ये नौकरी प्रदान की जाएगी और इस तरीके की अट्ठावन हज़ार महिलाओं को रोज़गार देना होगा। गाँव के अंदर हर एक ग्राम पंचायत में एक महिला को रोज़गार मिलेगा। राज्य में बनने वाले सभी ग्राम पंचायतों में शौचालयों की देखरेख की कमान उनको सौंपी जाएगी। मतलब शौचालय जो बन के तैयार हुए हैं उनकी मेंटेनेंस उनको करनी है। इसके बदले में सरकार की ओर से उन्हें छः हज़ार रुपये का मानदेय हर माह दिया जाएगा। मतलब सरकार की ओर से उन्हें एक सरकारी नौकरी प्रदान की जा रही है जिसमें उन्हें छः हज़ार रुपये महीने हर महीने दिया जाएगा। ठीक है, पहले चरण में बन चुके छः हज़ार शौचालयों में उन्हें काम दे भी दिया गया है। मतलब छः हज़ार जो अभी शौचालय बन के तैयार हो गए थे उनमें ऑलरेडी अभी तक नौकरी उनको प्रदान कर दी गई है। और दोस्तों बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि कोई कह रहा है नौ हज़ार रुपये आएँगे, ऑब्वियसली नौ हज़ार रुपये ही आएँगे, लेकिन नौ हज़ार रुपये में आपके जो सैलरी के पैसे होंगे वो होंगे छः हज़ार, बाकी के जो तीन हज़ार रुपये होंगे मैं आपको बताता हूँ उनका क्या करना है। ठीक है, अट्ठावन हज़ार ग्राम पंचायतों में रोजगार। इन शौचालयों की साफ सफाई और देखरेख की जिम्मेदारी महिलाओं को दी जाएगी। यहाँ काम करने वाली महिलाओं को साल में दो बार पीपीई किट भी दिया जाएगा, ग्लव्स दिए जाएँगे दो बार और केमिकल दिए जाएँगे जिससे उनको वहाँ पे टॉयलेट्स की सफाई करनी है। महिलाओं को रोजगार। अपर मुख्य सचिव पंचायती राज मनोज कुमार सिंह ने बताया कि मार्च तक पूरे प्रदेश के हर ग्राम पंचायत में शौचालयों का पूरा निर्माण हो जाएगा। ऑब्वियसली हो चुका है, हमारे ग्राम पंचायत में भी हो चुका है, तो I think कि सभी के में हो गया होगा। ठीक है, क्योंकि सभी जगह पे जो है ये बहुत ज़्यादा जोर दिया जा रहा है इस पे कि जल्द से जल्द सभी शौचालयों का निर्माण करके उनमें नौकरी प्रदान की जाए। इसमें क्या है, पहले चरण में पूरे हो चुके 6000 शौचालयों में स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को रोजगार दिया गया है। दोस्तों एक सबसे बड़ी बात यह है कि सभी ग्राम पंचायतों में जो भी रोजगार दिए जा रहे हैं वो स्वयं सहायता समूह की जो महिलाएँ हैं उनको दिए जा रहे हैं। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि स्वयं सहायता समूह की जो भी महिलाएँ हैं वो गरीब परिवार से ही आती हैं, ठीक है, गरीब तबके से आती हैं, तो उनको नौकरी की सख्त ज़रूरत है, उनको कहीं से भी अर्निंग की सख्त ज़रूरत है, तो इसीलिए सबसे प्रायोरिटी पे उन्हीं को रखा जा रहा है। जैसे जैसे निर्माण पूरे होते जाएँगे वैसे वैसे स्वयं सहायता समूहों की महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। जिन शौचालयों का निर्माण पूरा हो चुका है हम उनका थर्ड पार्टी वेरिफिकेशन भी करा रहे हैं। इसमें निर्माण की गुणवत्ता आदि की जांच की जाएगी। दोस्तों ये जो न्यूज़ है ये इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है कि अभी कुछ लोगों के सत्ताईस हज़ार रुपये आए हैं, ठीक है, स्वयं सहायता समूह के अकाउंट में सत्ताईस हज़ार रुपये आए हैं। अब उनको दोस्तों ये सैलरी जो है वो छः हज़ार रुपये मिलेगी, प्लस तीन हज़ार रुपये उनको हर महीने मेंटेनेंस के लिए मिलेंगे। तो उनको ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपकी जो सैलरी है वो छः हज़ार रुपये, बाकी तीन हज़ार रुपये आपको शौचालय के अंदर खर्च करने हैं। अब देखिए कैसे करने हैं। सरकार ग्राम पंचायतों में हर शौचालय की रख रखाव के लिए प्रति माह नौ हज़ार रुपये देगी, ठीक है। प्रति माह नौ हज़ार रुपये मिलेंगे, लेकिन उसमें क्या है, सफाई कर्मचारी या केयर टेकर दिन में कम से कम दो बार सफाई ज़रूर करेगा, कम से कम दो बार सफाई करनी है और उसे छः हज़ार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। उसके बाद है बिजली, प्लम्बिंग, प्लम्बिंग मतलब अगर नल वगैरह में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, पानी की टंकी में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, इन सब में नल और टोटी की मरम्मत के लिए पाँच सौ रुपये प्रति माह, ठीक है। छः हज़ार रुपये तो सैलरी होगी, पाँच सौ रुपये प्रति माह बिजली के लिए, बिजली का जो बिल जाएगा, प्लम्बिंग के लिए, नल के लिए और टोटी के लिए, और साफ़ सफाई के लिए झाड़ू, ब्रश, वाइपर, स्पंज, कपड़े, पोछा, बाल्टी, मग, इन सब के लिए छः महीने में एक बार बारह सौ रुपये दिए जाएंगे, ठीक है। छः महीने में एक बार बारह सौ का मतलब है दो सौ रुपये महीने, ठीक है जी। दो सौ रुपये महीने आपको झाड़ू पोछा इन सब के लिए मिलेंगे। नेक्स्ट है हमारा साबुन, washing powder, air freshener, gloves, Harpic, mask, दस्ताने के लिए एक हज़ार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। अब आपको समझ में आया, देखो पाँच सौ रुपये आपको मिले पहले, आ, मतलब आपको बिल वगैरह भरने के लिए, उसके बाद दो सौ रुपये मिले झाड़ू पोछा खरीदने के लिए, पाँच सौ, दो सौ, सात सौ हो गए। एक हज़ार रुपये आपको ये साबुन, वॉशिंग पाउडर, एयर फ्रेशनर ये सब के लिए मिल गए, सत्रह सौ हो गए। यूटिलिटी चार्जेस के रूप में पानी, बिजली, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए एक हज़ार रुपये प्रति माह, ठीक है, सत्रह और एक हज़ार सत्ताईस सौ रुपये हो गए। और अन्य खर्चों के लिए तीन सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। मतलब जो बाकी के कोई और खर्चा अगर एक्स्ट्रा होता है तो उसके लिए भी तीन सौ रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। तो सत्ताईस सौ और प्लस तीन सौ हो गए नौ हज़ार रुपये, ठीक है। टोटल मिला के छः हज़ार प्लस तीन हज़ार नौ हज़ार रुपये हो गए। तो दोस्तों आपको यहाँ से समझ में आ गया होगा। अभी आप कुछ महिलाओं का मैंने सुना था कि वो जैसे उनकी सैलरी आई है तो ब्लॉक से उनको बोला गया कि आप छः हज़ार रुपये ही निकालिए, ये गलत है, क्योंकि छः हज़ार रुपये प्लस तीन हज़ार रुपये उनकी, हाँ ऑब्वियसली उनकी सैलरी छः हज़ार रुपये है, लेकिन बाकी के तीन हज़ार रुपये ब्लॉक क्या करेगा उसका, ब्लॉक कुछ नहीं करेगा ना, क्योंकि वो तीन हज़ार रुपये भी महिलाओं को देने पड़ेंगे, लेकिन वो मेंटेनेंस के लिए दिए जाएंगे, ठीक है, वो उनको खर्च नहीं करने हैं अपने आप, वो शौचालय के अंदर खर्च किए जाएंगे। ये महिलाएं किसानों के उत्पादों को वाजिब दाम पर, ये तो महिलाओं की किसान की न्यूज़ है, ठीक है। तो आपको ये हमारी न्यूज़ थी जो कि आज बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, क्योंकि बहुत लोग इसके लिए परेशान हैं। मैं देख रहा हूँ बहुत सारी वीडियोज़ सर्कुलेट हो रही हैं अभी यूट्यूब पे, लेकिन प्रॉपर इन्फॉर्मेशन कोई प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं वहाँ पे, ठीक है। तो आपको दोस्तों इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, छः हज़ार रुपये ही आपकी सैलरी होगी और बाकी तीन हज़ार जो रुपये हैं वो मैंने आपको बता दिया है कैसे कैसे खर्च करने हैं। पाँच सौ रुपये बिजली बिल, पानी बिल, ये सब चीज़ों के लिए हैं, और एक हज़ार रुपये आपके झाड़ू पोछा ये सब चीज़ों के, झाड़ू पोछे के लिए दो सौ रुपये हैं, बाकी आपको और चीज़ें खरीदनी है उनके लिए एक हज़ार रुपये हैं, ठीक है। इस तरीके से मतलब टोटल मैंने आपको बता दिया है।
उसका आप अच्छे से पढ़ लेना और समझ लेना और बाकी अच्छे से काम करिएगा भाई। ग्राम पंचायत में इतना अच्छा काम किया है योगी जी ने, तो इसके लिए बहुत बहुत बधाई सभी को। और बाकी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दो, क्योंकि सभी लोगों को ये इन्फॉर्मेशन पास हो जानी चाहिए, ठीक है। जो लोग परेशान हैं, जो लोगों का सिलेक्शन हुआ है, उन सबको ये वीडियो पहुंचा दीजिए, जिससे कि वो किसी भी प्रॉब्लम में ना फंसें। और दोस्तों इसमें फ्रॉड भी बहुत ज़्यादा अभी हो रहा है, तो फ्रॉड से थोड़ा बच के रहना। कोई भी आपको पैसा निकालना है बैंक से जाके ही निकालिएगा, ठीक है। इधर उधर से फ़ोन आता है कि आपके पैसे आए हैं, आप पैसे मैं निकलवा देता हूँ, ये करवा देता हूँ, ऐसा कुछ नहीं करना है, ठीक है। आपको जब भी जाना है बैंक में या फिर आपको ब्लॉक में जाके ही पैसे निकाल निकलवाने हैं, ठीक है। कोई भी अदर तरीके से इधर उधर के फ़ोन कॉल को रिसीव करना इसके लिए बहुत ही दुखदाई हो सकता है, क्योंकि आपकी सैलरी वेस्ट हो सकती है। तो दोस्तों बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.